हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मेरे पास आया एक LED balb जो चार्जिंग वाला होता है वो। इसको खोल के देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। ये ऑन नहीं हो रहा है, दस दिन से बंद पड़ा है। तो आज इसको खोल के देखते हैं। ये देखिए, मैंने कैप हटा दिया है ऊपर से, और LED bulb, एलईडी तो एकदम सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है एलईडी में, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी इसको खोल के देखते हैं अंदर से, अंदर क्या सिस्टम है। ये देखो दोस्तों, मैंने खोल लिया है। खोलने के बाद ये देखो, ये सेल लगा हुआ है। तो पहले सेल निकालते हैं, अंदर से निकालते हैं, कैसे निकालें। ये देखो दोस्तों, ये निकल चुका। ये देखो, ये अंदर सेल है। पहले सेल को निकाल देते हैं, उसके बाद देखते हैं। ये देखो दोस्तों, मैंने सेल निकाल दिया है। इसमें ये सेल आता है, जैसे ये चार्जिंग वाला आता है ना, ऑटोमेटिक चार्जिंग, लाइट जाने के बाद चालू रहता है, ऑन रहता है। ये सिस्टम आता है इसमें, बैटरी चार्ज होने का सिस्टम होता है इसमें। इसमें देखते हैं, ये ये मेरे हिसाब से इसमें और तो कोई कमी नहीं दिख रही है। देखते हैं उसमें आईसी प्रॉब्लम है, लेकिन और फॉल्ट है कि नहीं है ये भी देखते हैं। अगर और कुछ फॉल्ट हुआ तो चेंज करेंगे, अगर नहीं हुआ तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आईसी ख़राब है तो आईसी चेंज करेंगे। चेंज करने के बाद देखेंगे कि ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, लेकिन पहले मल्टीमीटर से चेक करेंगे। ये आईसी है, देखो ये ख़राब हुई है, लेकिन और कंपोनेंट देखते हैं, अगर कैपेसिटर वगैरह अगर ख़राब हुए हैं तो वो भी चेंज करने पड़ेंगे। तो देखते हैं पहले। ये बैटरी है, ये आईसी, ये आईसी अपने को चेंज करनी पड़ेगी, ये जली हुई है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अपने पास अगर ना मिले नहीं तो पुराना जो बल्ब होता है उसके अंदर आती है, जैसे LED balb है बिना रिचार्ज चार्ज वाला, उसमें भी आता है। ये पानी पड़ने के बाद जला है, पानी वगैरह गिरा है इसके अंदर, उसके बाद ये जला है। तो इसको हम चेक करेंगे, चेक करने के बाद देखेंगे कि ऑन होता है कि नहीं होता, या कोई चीज़ कंपोनेंट वगैरह और भी ख़राब है, चेंज भी करना पड़ सकता है। तो हम देखते हैं अभी मल्टीमीटर से, मल्टीमीटर से चेक करेंगे। चेक करने के बाद बताएंगे कि ये ऑन हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, आईसी मिलेगी या नहीं मिलेगी। पहले लगा के देखता हूँ ऑन होता है कि नहीं होता है। ये देखिए लाइट में लगाता हूँ मैं, लेकिन नहीं, ऑन नहीं हो रहा है।
नहीं, इसमें ऑन नहीं हो रहा है, बिल्कुल सही है। इसको ऑन करके भी देखेंगे तो देखते हैं ऑन करने के बाद क्या होता है। ये लाइट में मैंने लगा दिया, ऑन किया लेकिन नहीं, एलईडी ग्लो नहीं की। इसको अभी मल्टीमीटर से चेक करके देखते हैं, उसके बाद देखते हैं, पहले निकाल लेते हैं, निकालने के बाद मल्टीमीटर से चेक करेंगे। देखो दोस्तों, ऑन नहीं हो रहा तो प्रॉब्लम आईसी जली हुई है तो ऑन नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं है। पहले कंपोनेंट और चेक करेंगे, उसके बाद देखेंगे कि अगर कंपोनेंट में अगर फॉल्ट होता है तो देखते हैं। हाँ दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें करो, आगे कमेंट भी लिखा करो, जानकारी कैसी लगी आपको, और आगे शेयर भी करिए किया करो अपने दोस्तों को, फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, इंस्टाग्राम पे, ताकि मेरा वीडियो वाले आगे से आगे जा सके और लोग देख सके, जानकारी मिल सके। अब देखते हैं, बैटरी चेक करके देखते हैं ऑन है कि नहीं है। कई बार बैटरी भी ख़राब हो जाती है फॉल्ट होने के बाद, देखते हैं। नहीं, बैटरी एकदम बिल्कुल सही है, डिस्चार्ज है लेकिन एकदम बिल्कुल सही है बैटरी, बैटरी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। वन पॉइंट फाइव बता रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल एकदम सही है। ये तीन पॉइंट सात की आती है, दो हज़ार एम एच बैटरी आती है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बैटरी एकदम बिल्कुल सही है। अभी एलईडी को चेक करते हैं, सर्किट को, कि कहीं फॉल्ट कहाँ कहाँ है और कोई चीज़ फॉल्ट नहीं है। कई बार कोई और चीज़ फॉल्ट हो जाती है, उसकी वजह से आईसी ख़राब हो जाती है या फॉल्ट हो जाती है, तो चेक करते हैं पहले। नहीं, एकदम सही बता रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लाइन भी सही बता रही है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम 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 राइट बता रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखते हैं, प्रॉब्लम तो अभी तक तो नहीं आई है, आई है। चेक करके देख लिया है, और भी चेक कर लेते हैं, फुल चेक कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। मल्टीमीटर से पूरा चेक करना चाहिए, उसके बाद ही काम करना चाहिए, ताकि पता चले कोई चीज़ और ख़राब हो। अगर आप आईसी डालते हो, अगर कुछ और भी ख़राब हो तो आईसी फिर से ख़राब हो सकती है। तो पूरा चेक करके उसके बाद ही आईसी डालो, ताकि बार बार ख़राब ना आए।
ग्राहक वापस ना लेके आए। काम करो एकदम परफेक्ट करो, ताकि लोग काम कराने के लिए वापस आए फिर से। ऐसा नहीं कि एक बार में घटिया कर दिया। तो चलो दोस्तों, इसमें आईसी का प्रॉब्लम है तो मैंने कर दिया आईसी चेंज। ये रहा आईसी, मेन आईसी यही होता है, ये कर दिया मैंने ऑन। आईसी का ही प्रॉब्लम था, आईसी चेंज कर दिया। ये देखो दोस्तों, ये वाली आईसी थी, चेंज कर दिया है, एकदम प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। ऑन भी हो गया अपना बल्ब, और अभी बल्ब ऑन भी हो गया। LED balb वो बैटरी भी दिखा के दिखाता हूँ मैं, उसके बाद भी ऑन करके दिखाता हूँ कि ऑन होता है कि नहीं होता है। ये देखिए दोस्तों, बैटरी लगाने के बाद भी ऑन हो गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, एकदम प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। ये देखिए दोस्तों, एकदम ऑन हो रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आईसी का प्रॉब्लम था वो निकाल दिया मैंने। और हाँ दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे शेयर भी करें। कमेंट में लिखें कि ये जानकारी कैसी लगी आपको। ये देखो, ये ऑन हो गया, अब इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सारी चीज़ मैंने चेक करके फिर आईसी डाला, डाला है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही वीडियो लाता रहूँगा, और आप सपोर्ट की करते जाइए ताकि मेरा चैनल आगे बढ़ता जाए। धन्यवाद दोस्तों आप लोगों के लिए।